वेलकम, दिस इस आई चांदोलिया, hope you're all doing good So last video मैंने बनाई थी float service के उपर तो उसके बाद मुझे काफी DM's है कि jump and power service के उपर भी video बनाऊ पर वो बनाने से पहले मैं सोच रहा हूँ कि जो steps, attack के steps या service के लिए जो steps लेने हैं उसके बारे में आप सबको बता दू ताकि आप अच्छे से service कर पाओ तो आज की video हमारी steps के उपर होगी, जो attack jump करते हैं उसके लिए या फिर service के लिए और अगर आपके steps सही होंगे तो आपका जो ball adjustment वो भी ज्यादा अच्छा होगा और आप जो ball को है अराम से अच्छे से hit कर पाओगे, तो step सही होने बहुत ज्यादा important है आपको बतारता हूँ कि अगर आपके steps सही होंगे तो आपका jump जो हो और ज्यादा improve होगा क्योंकि जब हम कुछ नया लेके आते हैं तो हमारा जो game वो effect होता है पर जैसे से अगर आप ठीक से कर पाओगे step तो उसके बाद आपका game वो improve होगा तो आपको यह सही तरीके से करना है एक बार अगर आपके steps सही हो गए तो उसके बाद आपको बहुत ज्यादा फाइदा होगा बहुत सारी चीजों के अंदर adjustment के अंदर ले लो या फिर jump के अंदर लो हर चीज में आपको फाइदा होगा और एक चीज का यह भी धान रखिए कि काफी time से आप गलत steps ले रहे हो तो अब सही step लोगे तो आपको time भी ज्यादा लेगा पर आपको बता देता हूँ कि किस तरह से आपको steps लेने है अभी मा आपको normal steps है वो बता देता हूँ पहले तो पहले आपको right pair आगे लेके आना है फिर left pair और last में जो है दोनों pair होगो साथ में पर पहले हमारा जो right pair है वो जमेन के उपर आएगा सो अब आप मेरे steps को ध्यान से देखना पहले मैं मेरा right pair आगे लूँगा अगर आप left की हो तो आपको पहले अपना left pair आगे लेना है यह step distance को cover करने के लिए होता है अगर आपके पास ज्यादा distance है तो आप यह step लंबा लोगी अगर कम distance cover करना है तो आप यह step छोटा लोगी इसके बाद हम बात कर लेते हैं last 2 step की तो यह सबसे ज्यादा important है last 2 step सो जो आपका second step है मतब left leg जब आप touch कर रहे हो ground के तो आपको left leg से खुद की body को आगे तरफ push करना इससे आपकी speed अच्छी होगी और जो final step है उसके अंदर jump लेने में help होगी तो अब हम बात करते हैं हमार last step के बारे में तो यह सबसे ज्यादा important है और इसमें सबसे ज्यादा गलती होने के chances होते हैं so इसमें आपको यह ध्यान में रखना है कि आपका right leg पहले ground पे land हो उसके बाद left पे ground पे land हो so अब जो मैं आपको clip दिखाने वाला हूं उनको ध्यान से observe करना क्योंकि इसमें मैंन same है तो इसी तरह से आपको करना है अगर आपको कम distance cover करना हो तो आपको पहला step छोटा लेना है पर अगर आप defense कर रहे हो और net से काफी दूर चले जाओ तो आपको पहला step वो लंबा लेना है ताकि आप बोल तक पहुच जाओ और और बोल को adjust कर सको and sometimes जब बोल ठीक से set ना हो मतलब बोल अंदर रहे जाए तो आपको जो अपना last step है उसकी side change कर लेने उसकी direction चेंज कर लेने ताकि आप बोल आराम से adjust कर पाओ जैसे मैंने इस clip में किये and जब आप backcourt ball hit करो मतलब third meter के पिछे से ball hit करो तो आपको first step है वो हमेशा छोटा लेना है क्योंकि अगर आप बड़ा step लोगे तो बहुत ज़्यादा chances है कि आपकी line cut होगी तो आपको step है वो छोटा ही लेना है होप आपको first step समझ में आ गया होगा कैसे यूज़ करना है अब मैं आपको बताता हूँ कि second और last step आपको कैसे ठीक करने है सो पहली जो हमारी drill है उसमें आपका जो second step मतलब left ले गए उसको आगे की तरफ push करके जो final step की position में आपको आना है आपको jump नहीं करना है अभी के लिए सिर्फ आपको position के अंदर आना है और जब आपको ये step clear हो जाए उसके बाद आप इस drill को level up कर सकते हो इसमें आप jump भी साथ में add कर सकते हो ये drill काफी आसान है और उतनी जदा effective है इसको आप patience के साथ करते रहिए इसके result आपको जरूर दिखेंगे वो भी बहुत जल्दी और इस drill का एक फाइदा ये भी है कि ये आप कहीं पर भी कर सकते हो घर पर कर सकते हो या ground पर कर सकते हो और जितना जदा करोगे आप उतनी जल्दी आपको इसकी आदत पड़ेगी और आपके step से वो सही हो जाएंगे आप चलते हैं हमारी final drill की तरफ ये drill हमारे final step के लिए है इसके अंदर आपको अपने right leg को पहले से आगया रखना है और उसके बाद left pair को लेक के आना है और jump करना है इसको आपको feel करना है जैसे हम last step में jump कर रहे हैं इस exercise से आपके technique भी improve होगी मैंने already एक वीडियो में इस exercise के बारे में बताया है तो वो वीडियो आप देख सकते हो description में link है उसकी and एक बात का और ध्यान रखे आप कोई भी exercise कर रहे हो jumping exercise कर रहे हो तो shoot जरूर पहने चाहिए आप घर पे हो या ground पे हो क्योंकि बहुत ज्यादा important है और अगर आपको अच्छे volleyball shoot चाहिए तो मैंने link description मे डाल रखी है आप वहाँ जाके check out कर सकते हो तो यह था हमारा आज का वीडियो अगर वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को like करना और इस चैनल को subscribe करना अगर नहीं हो तो और अगर आपके कोई भी दिक्कत या problem है तो आप मुझे comment box में बता सकते हो या Instagram पे DM कर सकते हो